नमस्कार दोस्तों, मैं रीना आपके अपने channel Reena kitchen recipe and vlogs में स्वागत करती हूँ। तो आज हम जानेंगे कि अग्नि पुराण के अनुसार शनि ग्रह की से मुक्ति के लिए मूल नक्षत्र युक्त शनिवार से आरंभ करके सात शनिवार शनिदेव की व्रत और पूजा की जाती है। और इस व्रत और पूजा के लिए शनिदेव की व्रत कथा जरूर जान लेनी चाहिए। तो वो इस प्रकार है। एक समय सभी नवग्रहों सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु और केतु में विवाद छिड़ गया कि इनमें से सबसे बड़ा कौन है। सभी आपस में लड़ने लगे और कोई निर्णय न होने पर देवराज इंद्र के पास निर्णय कराने पहुंचे। इंद्र इससे घबरा गए और इस निर्णय को देने में अपनी असमर्थता जताई, परंतु उन्होंने कहा कि इस समय पृथ्वी पर राजा विक्रमादित्य हैं जो कि अति न्यायप्रिय है, वे ही इसका निर्णय कर सकते हैं। सभी ग्रह एक साथ राजा विक्रमादित्य के पास पहुंचे और अपना विवाद बताया। साथ ही निर्णय के लिए कहा। राजा इस समस्या से अति चिंतित हो उठे क्योंकि वे जानते थे कि जिस किसी को भी छोटा बताया वही कुपित हो उठेगा। तब राजा को एक उपाय सुझाया और उन्होंने स्वर्ण, रजत, कांस्य, पीतल, शीशा, रांगा, जस्सा, अभ्रक और लोहे से नौ सिंहासन बनवाए और उन्हें इसी क्रम में रख दिए। फिर उन सब ने निवेदन किया कि आप सभी अपने अपने आसन पर स्थान ग्रहण करें, जो अंतिम सिंहासन पर बैठेगा वही सबसे छोटा होगा। इस अनुसार लोहा का सिंहासन लोहा का सिंहासन बनाया सबसे आखिरी में। तो उन्होंने देखा कि शनिदेव सबसे बाद में बैठे तो वही छोटे कहलाए। तो उन्होंने सोचा कि राजा ने यह जानबूझकर किया है। तो उन्होंने कुपित होकर राजा से कहा कि राजा, तू मुझे नहीं जानता। सूर्य एक राशि में एक महीना, चंद्रमा सवा दो महीने और दो दिन, मंगल डेढ़ महीना, बृहस्पति तेरह महीने व बुध और शुक्र एक एक महीने विचरण करते हैं, परंतु मैं ढाई से साढ़े सात साल तक रहता हूँ। बड़ों बड़ों को मैंने विनाश किया है। श्री राम के साढ़े साती आने पर उन्हें वनवास हो गया और रावण के आने पर उनकी लंका को बंदरों की सेना से परास्त होना पड़ा। अब तुम सावधान रहना। ऐसा कहकर कुपित होते हुए शनिदेव वहाँ से चले गए। अन्य देवता खुशी खुशी चले गए और कुछ समय बाद राजा की साढ़े साती आई। तब शनिदेव घोड़ों के सौदागर बनकर वहाँ आए। उनके साथ कई बढ़िया घोड़े थे। राजा ने यह समाचार सुन अपने अश्वपाल को अच्छे घोड़े खरीदने की आज्ञा दी। उसने कई अच्छे घोड़े खरीदे। वह एक सर्वोत्तम घोड़े को राजा को सवारी हेतु दिया। राजा जो ही उस पर बैठा वह घोड़ा सरपट वन की ओर भागा। भीषण वन में पहुंच वह अंतर्ध्यान हो गया और राजा भूखा प्यासा भटकता रहा। तब एक ग्वाले ने उसे पानी पिलाया और राजा ने प्रसन्न होकर उसे अपनी अंगूठी दी और वह अंगूठी देकर राजा नगर को चल दिया और वहाँ अपना नाम उज्जैन निवासी बीका बताकर वह एक सेठ की दुकान पर उसने जल इत्यादि पिया, कुछ विश्राम भी किया। भाग्यवश उस दिन सेठ की बड़ी बिक्री हुई और सेठ उसे खाना इत्यादि कराने खुश होकर अपने साथ घर ले गया। अब वहाँ पर उसने एक खूंटी पर देखा कि एक हार टंगा है।
जिसे खूंटी निगल रही है। थोड़ी देर में पूरा हार गायब था। तब सेठ ने आने पर देखा कि हार गायब है। तब उसने समझा कि बीका ने ही उसे चुराया है। उसने बीका को कोतवाल के पास पकड़वा दिया। फिर राजा ने भी उसे चोर समझकर हाथ पैर कटवा दिए। वह चौरंगिया बन गया और नगर के बाहर फिंकवा दिया गया। वहाँ से एक तेली निकल रहा था जिसे दया आई और उसने बीका को अपनी गाड़ी में बिठा लिया। वह अपनी जीप से बैलों को हाँकने लगा। उस काल राजा की शनि दशा समाप्त हो गई। वर्षा काल आने पर वह मल्हार गाने लगा। तब वह जिस नगर में गया था वहाँ की राजकुमारी मन भावने को वह इतना भाया कि उसने मन ही मन प्रण लिया कि वह राग गाने वाले से ही विवाह करेगी। अब उसने दासी को ढूँढने भेजा तो दासी ने कहा कि वह एक चौरंगिया है, परंतु रानी नहीं, राजकुमारी नहीं माने। अगले ही दिन उठते ही वह अनशन पर बैठ गई। अब विवाह करेगी तो उसी से करेगी। अब उसे बहुतेरा समझाने पर भी वह न मानी तो राजा ने उस तेली को बुला भेजा और विवाह की तैयारी करने को कहा। फिर उसका विवाह राजकुमारी से हो गया। तब एक दिन सोते हुए स्वप्न में शनिदेव ने राजा से कहा कि राजन, देखा तुमने मुझे छोटा बताकर कितना दुख झेला है। तब राजा ने उससे क्षमा मांगी, प्रार्थना की, बोला, हे शनिदेव, जैसा दुख मुझे दिया है किसी को और को ना दे। शनिदेव मान गए और कहा, मेरी जो मेरी कथा और व्रत करेगा उसे मेरी दशा में कोई दुख ना होगा। जो नित्य मेरा ध्यान करेगा, चींटियों को आटा डालेगा, उसके सारे मनोरथ पूर्ण होंगे। साथ ही राजा को हाथ पैर भी वापस मिले। और प्रातः आँख खुलने पर राजकुमारी ने देखा तो वह आश्चर्यचकित रह गई। बीका ने उसे बताया कि वह उज्जैन का राजा विक्रमादित्य है। सभी अत्यंत प्रसन्न हुए। सेठ ने जब सुना तो वह पैरों पर गिरकर क्षमा मांगने लगा और राजा ने कहा कि वह शनि देव का कोप था, इसमें किसी का कोई दोष नहीं है। शनि सेठ ने फिर भी निवेदन किया कि मुझे शांति तभी मिलेगी जब आप मेरे घर चलकर भोजन करेंगे। सेठ ने अपने नगर पर नाना प्रकार के व्यंजनों से राजा का सत्कार किया और साथ ही सबने देखा कि जो खूंटी हार निकल रही थी वह उसे उगल रही थी। सेठ ने अपनी बेटी का विवाह श्री कंवरी से पाणिग्रहण का निवेदन किया तो राजा ने सहर्ष स्वीकार कर लिया। कुछ समय पश्चात राजा और दोनों रानियां मनभावनी और श्री कंवरी को सभी उपहार सहित लेकर उज्जैन नगरी को चले। वहाँ पूर्ववासियों ने सीमा पर ही उनका स्वागत किया और सारे नगर में दीपमाला हुई। सबने खुशी मनाई। राजा ने घोषणा की कि मैंने शनिदेव को सबसे छोटा बताया था, जबकि असल में वही सर्वोपरि है। तब से सारे राज्य में शनिदेव की पूजा और कथा नियमित होने लगी और सारी प्रजा ने बहुत समय खुशी और आनंद के साथ बिताया। जो कोई शनिदेव की इस कथा को सुनता है, पढ़ता है, उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं। व्रत के दिन इस कथा को अवश्य पढ़ना चाहिए। तो ये थी आज की शनिदेव की व्रत कथा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। हरे कृष्ण।